हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त डी के गुप्ता। मैं आप सभी का EXCEL LEADER की इस नई वीडियो सीरीज में स्वागत करता हूं। इस वीडियो सीरीज का नाम है EXCEL FORMULAS। इस सीरीज के हर वीडियो में हम किसी पर्टिकुलर FORMULA के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, जैसे उसका नाम, उस फार्मूले का ग्रुप कौन सा है और एम एस ऑफिस के किस वर्जन से ये अवेलेबल है, उसका डिस्क्रिप्शन, उसका यूज, उसका सिंटैक्स क्या होता है, उसको यूज करने के लिए कितने और क्या-क्या आर्गुमेंट्स की ज़रूरत होती है, और जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो है प्रैक्टिस एग्जांपल्स के द्वारा उस FORMULA को यूज करना और उस FORMULA को, उसकी FONCTIONALITY और यूटिलिटी को अच्छे से समझना।
दोस्तों, हमारा FORMULA ऑफ द डे है LEN, LEN। तो अपना डिस्कशन शुरू करते हैं LEN के लिए। हमारा नेम ऑफ द FORMULA है LEN, टेक्स्ट ग्रुप का पार्ट है, एम एस ऑफिस के ये सभी वर्जन्स में अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन या यूज की बात करें, it returns the number of characters in text string, I the text length in number. Means जो हम लोगों ने टेक्स्ट जिसके ऊपर हम लोग टेस्ट कर रहे हैं उसके नंबर्स, उसमें कितने नंबर ऑफ करेक्टर्स यूज हुए हैं ये उसको रिटर्न करता है। स्पेस और सिंबल्स भी यहाँ पर इसके लिए एक नंबर होंगे। स्पेस को भी ये काउंट करता है, सिंबल्स को भी काउंट करता है और जो ये करेक्टर्स हैं उनको भी काउंट करता है। सिंटैक्स ऑफ FORMULA की जहाँ तक बात है, सिंटैक्स ऑफ FORMULA है इसका इक्वल टू LEN और टेस्ट, जिस टेस्ट को हम लोग चेक कर रहे हैं। ठीक है, कुछ प्रैक्टिस एग्जांपल्स के थ्रू इसको और हम लोग डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं कि ये किस तरीके से वर्क करता है। लाइक सपोज मैं डायरेक्ट इनपुट के थ्रू फार्मूले को यूज कर रहा हूँ, LEN और इन्वर्टेड कॉमा में मैंने लिखा आई इंडिया। स्मॉल में हो सकते हैं, किसी भी तरीके से उसमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। स्मॉल लेटर्स हो सकते हैं, कैपिटल लेटर्स हो सकते हैं, सिंबल्स हो सकते हैं, ठीक है, स्पेस भी होते हैं, तो उनको भी ये काउंट करता है। तो ये यहाँ पर हम लोगों को किसी भी टेस्ट में हम लोग चेक कर सकते हैं कि कितने नंबर ऑफ करेक्टर्स यूज हुए हैं। लाइक फर्स्ट में दे, अगर मैं देखना चाहूँ तो इंडिया में कि जिसने बताया हम लोगों को रिटर्न करके फाइव करेक्टर्स यूज हुए हैं। ठीक है, अगर हम लोग यहाँ पर इस तरीके से यूज करना चाहें तो सेल रेफरेंसेस के थ्रू इक्वल टू LEN और सेल रेफरेंस से मैंने यहाँ पर कर गया इस तरीके से दक्षिण हरियाणा बिजली विद्युत निगम, वितरण निगम कि टोटल इसमें कितने करेक्टर्स यूज हुए हैं। तो ये हम लोग को इंक्लूडिंग स्पेस इंक्लूडिंग स्पेस कितने नंबर ऑफ यूज हुए हैं, मीन्स 34 करेक्टर्स या 34 स्पेसेस यहाँ पर यूज हुए हैं। सिस्टम के लिए स्पेस सिंबल्स भी एक करेक्टर है, ठीक है। इसी तरीके से नेक्स्ट एग्जांपल में देखना चाहें हम लोग स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में कितने करेक्टर्स यूज हुए हैं, तो ये इस तरीके से 19, ठीक है। ये हम लोगों के पास बैंक का नंबर है। हम लोग देखना चाहें तो कि यहाँ पर 11, जो मैं बार बार बात कह रहा हूँ कि यहाँ पर अगर स्पेसेस हैं कि जनरली हमारे 11 नंबर्स होते हैं, अगर यहाँ पर स्पेसेस हैं या सिंबल्स हैं, देखिए मैं यहाँ सिंबल्स लगा देता हूँ, शुरू में भी एक स्पेस था और यहाँ स्टार्टिंग में भी एक स्पेस है, तो इसने हमें 13 करेक्टर रिटर्न किए। अभी मैं ये एक डॉट और लगा रहा हूँ तो ये 14 हो जाते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों के नंबर ऑफ सिंबल्स यूज होते हैं। तो हम लोगों को ये ध्यान रखना जरूरी है कि अगर हम लोगों को किसी चीज़ को मैच कर रहे हैं, किसी डाटा को और डिटेल को, तो जो ये एक्स्ट्रा स्पेसेस वगैरह हैं, सिंबल्स वगैरह हैं, उनको हम लोगों को रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है। इस तरीके से देखिए 11 नंबर सी हो गए एम आई सी आर नंबर के लिए, या हम लोग कह सकते हैं आर टी जी एस नंबर के लिए कि किस तरीके से R T G S detail bank की हैं, तो इस तरीके से हम लोग मैच कर सकते हैं। नेक्स्ट में हम लोग चेक करें तो यहाँ पर फिर 11 नंबर्स हो गए। ये किसी का जीएसटी नंबर है, अगर हमें चेक करना है कि जीएसटी में कुल मिला के कितने नंबर्स हैं, कितने यूज हुए हैं, मीन्स एक्स्ट्रा स्पेसिस तो नहीं है या एक्स्ट्रा यूज तो नहीं है, तो वहाँ पर हम लोग इस लाइन को अच्छे से यूज कर सकते हैं। जैसे हम लोग मोबाइल नंबर्स हैं, हमेशा मोबाइल नंबर्स 10 डिजिट के होते हैं अभी तक, तो हम लोग वहाँ पर वो चेक करना चाहें कि किसी में कोई एक्स्ट्रा स्पेस तो नहीं है कोई हमारे डाटा में या किसी डिटेल में। पैन नंबर्स में हमारे 10 नंबर होते हैं, तो उसमें भी हम लोग चेक कर सकते हैं कि किसी का पैन हमारे पास गलत तो नहीं आ गया है। अगर 10 से कम है तो भी वो गलत है और 10 से ज़्यादा है तो भी वो गलत है। तो ये हम लोगों को वो चेक करके रिटर्न कर सकता है कि जो हमारे पास डिटेल आई है वो प्रॉपर है या नहीं है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का topic LEN, L E N.
आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और जल्द ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।